Welcome to English Baba channel. आज हम class 12 English जो पोएम नंबर 1 है my mother at 66 इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। सो क्वेश्चन नंबर 1 है, what is the kind of pain and ache that the poet feels. जो पोएट है, अगर आपने पोएम पढ़ी होगी, वो अपनी मम्मी की हेल्थ को लेके, क्योंकि वो 66 इयर्स की हो चुकी है, अब वो ये चिंता में है कि उसकी मम्मी कभी भी इस संसार से जा सकती है, मर सकती है। तो what is the kind of pain, यहाँ पे मैंने इस फिगर में आपको दिखाया हुआ है, ये पोएट है, ठीक है, और ये इसकी मदर है। सो किस तरह का पेन है पोएट को, किस तरह का पेन और एक वो फील कर रही है, आंसर देखिए। The poet's mother is now 66 years old. Poet की मम्मी अब 66 साल की हो गई है। When poet notices her mother's pale and corpse like face, जब पोएट ये नोटिस करती है कि उसकी मम्मी का चेहरा पूरा पीला सा पड़ गया, जैसा कि ओल्ड एज में हो जाता है। कॉप्स का मतलब होता है चिल्ड्रन लाश, यानी कि डेड बॉडी, और उनका जो फेस है बिल्कुल ऐसे लग रहा है एक डेड बॉडी की तरह। She gets scared, वो डर जाती है। कौन? Poet. Somewhere poet has the idea that her mother will not live long. अब पोएट को ये समझ आ जाता है कि अब उसकी मम्मी इस दुनिया में ज्यादा दिन नहीं जिंदा रहेंगी। Poet was always afraid of losing her mother since her childhood. Poet को अपने बचपन से ही ये डर लगा रहता था कहीं वो अपनी मम्मी को खो ना दें। So just like ordinary human being, एक आम इंसान की तरह, mere a thought of losing her mother pains poet. तो एक आम इंसान की तरह बस एक सिंगल छोटा सा एक थॉट भी कि कहीं उसकी मम्मी मर ना जाए, कहीं वो अपनी माँ को खो ना दे, सो इस वजह से ये पेन हो रहा है। सो I hope कि पूरा क्वेश्चन आपको क्लियर है। क्वेश्चन को हमें समझना बहुत जरूरी है। उसमें बात कर रहा है इस पेन की, उसे ये जो दर्द है वो किस तरह का दर्द है और क्यों है। तो इसका जो दर्द है वो पूरी तरह से अपनी मम्मी को लेकर है। Next question, why are the young trees described as sprinting? जो छोटे छोटे पेड़ जो उसे बाहर दिखाई दे रहे हैं क्योंकि वो कार चला रही है पोएट, तो उन्हें वो स्प्रिंटिंग क्यों कह रही है? सबसे पहले हम समझेंगे कि स्प्रिंट का मतलब क्या होता है। स्प्रिंटर कौन होता है चिल्ड्रन? जो लोग दौड़ लगाते हैं, है ना, दौड़ में हिस्सा लेते हैं, उन्हें बोलते हैं स्प्रिंटर। और इसके अलावा आपने देखा होगा जब आप कार से कहीं जा रहे होते हो या बाइक से किसी से, तो अंदर से ऐसा लगता है कार से कि जैसे कि जो ट्रीज हैं वो चल रहे हैं, जबकि चल रही होती है हमारी गाड़ी। तो आंसर देखिए इसका, The poet was travelling by car. जो पोएट है वो ट्रेवल कर रही थी कार से। When she looked outside, जब उसने बाहर देखा, the young tree seemed to be running like sprinters. जो छोटे छोटे पेड़ हैं उसे ऐसे लग रहे थे जैसे कि वो भाग रहे हो, पर क्या एक्चुअली में पेड़ भाग रहे थे? नहीं, भाग तो उसकी कार रही थी, चल रही थी। सो the young trees, अब देखो ये वाली लाइन मैंने पूरी यहां से उठाई है क्वेश्चन से। So the young trees are described as sprinting, इसलिए जो पेड़ हैं उन्हें स्प्रिंटिंग की तरह डिस्क्राइब किया गया है। नेक्स्ट चिल्ड्रन, अभी तक अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो मेरे भाई प्लीज जल्दी से लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। हमसे अच्छे क्वेश्चन आंसर आपको कहीं नहीं मिलेंगे, इस बात का मैं वादा कर रहा हूं आपसे। Next question, why has the poet brought in the image of the merry children? Poet अपनी इस पोएम में मैरी चिल्ड्रन का मतलब है खेलते हुए खुश होते हुए बच्चे, spilling out of their homes. तो एक तरफ तो पोएट बहुत ज्यादा सैड है अपनी मम्मी की तबीयत को लेके, ठीक है, लेकिन उसने पोएम में एक खुशनुमा बच्चे जो कि खेल रहे हैं और अपने घरों से बाहर आ रहे हैं वो क्यों डाले हैं? सो इसका आंसर देखेंगे हम। इसके आंसर को समझने के लिए मैंने यहाँ पे आपके लिए दो इमेजेस बनाई है, एक ये और एक ये। पहली इमेज में दो छोटे छोटे बच्चे खेल रहे हैं। चिल्ड्रन, अगर मैं आपसे पूछूं कि इन इमेजेस को देख के क्या लग रहा है, तो इन इमेजेस को देख के लग रहा है ये दोनों छोटे बच्चे बहुत खुश हैं, बहुत हैप्पी हैं और इनके आगे इनकी पूरी जिंदगी पड़ी है। कैसे? अभी ये स्कूल में हो, ठीक है, फिर पूरी इनकी स्कूलिंग होगी, ठीक है, 6th में जाएंगे, 10th में जाएंगे, 12th में जाएंगे, फिर उसके बाद कॉलेज करेंगे, शादी होगी, बच्चे होंगे, ठीक है, तो इनके आगे पूरी जिंदगी पड़ी हुई है। लेकिन जो दूसरी फिगर है ये वाली, जहाँ पे एक ओल्ड लेडी दिखाई हुई है, इन्होंने अपना पूरा जीवन देख लिया और कभी भी इनका जीवन खत्म हो सकता है, ठीक है। सो अब हम क्वेश्चन को आंसर करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन दोबारा देख लो, Why has the poet brought the image of merry children? एक तरफ वो दुखी है, फिर भी उसने जो खुशहाल बच्चे हैं, जो हंसते खेलते बच्चे हैं, उनकी फिगर क्यों डाली है? आंसर देखिए, the poet has brought, देखो पूरा का आंसर यहीं से उठा रहा हूं, the poet has brought the image of merry children spilling out of their homes. यहां से लेके यहां तक मैंने पूरा क्वेश्चन से उठाया है, इसी तरह से आपको आंसर बनाना होगा एग्जाम में। To present a contrast, contrast क्या होता है? जब आप किसी चीज के अपोजिट, देखो एक तरफ वो दुखी है, बहुत ज्यादा दुखी है, किस बात को लेके दुखी है? अपनी मम्मी की हेल्थ को लेके दुखी है, और यहाँ पे वो कॉन्ट्रास्ट दिखा रही है बिल्कुल उलट, यानी कि और भाई सैड का अपोजिट क्या होगा? मैरी, खुश। At one side merry children represent joy and full of life. एक तरफ जो बच्चे खेल रहे हैं, जो खुश हैं, उस वो क्या रिप्रेजेंट करते हैं? जॉय मीन्स खुशी, आनंद, फुल ऑफ लाइफ, पूरा जीवन भरा हुआ। While on the other hand her mother with pale face represent sorrow. जबकि दूसरी तरफ अगर बात करूं तो उसकी मम्मी जो कि अब बूढ़ी हो गई है, जिनका चेहरा पीला सा पड़ गया, वो क्या प्रेजेंट कर रही है? वो कहीं ना कहीं दुख को रिप्रेजेंट कर रही है। And the life which is about to end, और एक ऐसा जीवन जो अब कभी भी खत्म हो सकता है। सो I hope कि ये चीज आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई है। उसने बेसिकली क्या करने की कोशिश की है, कॉन्ट्रास्ट दिखाने की कोशिश की है कि एक तरफ जीवन जब खत्म होता है तो किस तरह होता है और एक तरफ जब जीवन की शुरुआत होती है तो कितने हंसी खुशी सब लोग होते हैं। Next question, why has the mother been compared to the late winter moon? अगर आपने इस पोएम को अच्छे से पढ़ा है तो एक जगह वो अपनी मदर को कंपेयर करती है लेट विंटर मून को, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को समझाने से पहले भी मैं आपको कुछ इमेजेस दिखाऊंगा। चिल्ड्रन, यहाँ पे इस वाले फिगर में ए और इसमें बी में आपको कुछ डिफरेंस दिख रहा है। अब आप कहोगे यस सर, इसमें हमें एक सुंदर सी लड़की दिखाई दे रही है, इसमें एक ओल्ड वुमन दिखाई दे रही है। तो ये जो सुंदर सी लड़की है ये पोएट की मदर है, जब वो जवान थी, जब वो यंग थी, और अब वो बूढ़ी हो गई है। ऐसे ही जब गर्मियों में जब मौसम साफ होता है तो जो चांद है हमें उसकी रोशनी दिखाई देती है बहुत ज्यादा, लेकिन वो ही चांद जो एक टाइम पे बहुत ज्यादा ग्लो कर रहा था, बहुत ज्यादा रोशनी दे रहा था, वो विंटर के टाइम में, यहाँ पे लिखा हुआ है ना विंटर मून, विंटर के टाइम पे, धुंध के टाइम पे वो धुंधला पड़ जाता है। तो यहाँ पे पोएट ने अपनी मम्मी की जो प्रेजेंट स्टेट है उसको कंपेयर किया है विंटर मून से। पढ़ेंगे इसका answer. Why has the mother been compared to the winter moon? Winter moon से क्यों कंपेयर किया गया है? The poet's mother is 66 years old, वो 66 साल की है। She has lost her shine, भाई कहीं ना कहीं वो जो चमक थी जो जवानी की एज में थी, and glow of young age, जो ग्लो था यंग एज में वो अब खो चुकी है। Similarly the late winter's moon looks faded, जिस तरह से जो विंटर का जो चांद होता है वो फेडेड दिखता है, उसी तरह से उसकी मम्मी की भी जो एक ग्लो है, एक जो शाइन है वो खो चुकी है। It too lacks shine and strength, जो विंटर वाला जो मून है उसकी भी जो चमक है वो फीकी पड़ जाती है, उसकी जो स्ट्रेंथ है वो कम हो जाती है। देयरफॉर, अब देखो देयरफॉर के बाद पूरी लाइन मैंने यहां से उठाई है। Therefore the poet has compared her mother to the late winter's moon, इसीलिए पोएट ने अपनी मम्मी को बूढ़ी एज में, ओल्ड एज में कंपेयर किया है लेट विंटर मून के साथ। लास्ट क्वेश्चन करेंगे।
What do parting words of the poet and her mother and her smile signify? सबसे पहले इसका मतलब समझो, पार्टिंग वर्ड्स का मतलब क्या आता है। भाई पोएट जो है अपनी मम्मी के घर से अब एयरपोर्ट जा रही है क्योंकि उसे अपने घर जाना होगा, उसका हस्बैंड होगा जहां जा रहती है। तो अब वो अपनी मम्मी को बाय कर रही है कहाँ पे, एयरपोर्ट पे। तो पार्टिंग का मतलब बिछुड़ते हुए, एक दूसरे को बाय करते हुए। एक तरफ वो अंदर से दुखी है लेकिन फिर भी वो स्माइल क्यों करती है और उसकी ये स्माइल क्या सिग्निफाई करती है। तो आंसर देखिए, at one side the poet was very much pained by the thoughts of losing her mother. एक साइड तो यार वो दुखी थी कि यार कभी भी मेरी मम्मी इस संसार को छोड़ के जा सकती है। येट फिर भी the time when she parts with her mother at airport, जब वो अपनी मम्मी से विदा लेती है एयरपोर्ट पे, she responds with a smile, वो रेस्पॉन्ड करती है एक स्माइल के साथ, एक मुस्कान के साथ। And tries to hide her pain, और अपने पेन को, अपने दुख को छिपाने की कोशिश करती है स्माइल के पीछे। आपने देखा होगा अगर हमारे घर में कोई बीमार हो जाता है तो डॉक्टर हमें बता देते हैं कि अब इनके पास ज़्यादा समय नहीं है या नहीं, तो हम क्या करते हैं, हम सामने वाले को नहीं बताते, हम अपने पेशेंट को ये बताते हैं अरे डॉक्टर ने कहा कुछ नहीं है यार, तुम तो ठीक हो जाओगे 2 दिन में। तो यही वाली बात कहीं ना कहीं जो पोएट है वो कर रही है। असलियत वो जानती है मन मन में, लेकिन फिर भी अपनी मम्मी को एक अश्योरेंस देने के लिए, ठीक है, वो एक झूठी स्माइल करती है। The parting words जो उसने, जब वो वहां से बिछुड़ती है अपनी मम्मी से, तो वो क्या कहती है, सी you soon अम्मा। यहाँ अम्मा वर्ड आया है मदर के लिए, तो मम्मा जल्दी ही अम्मा आपसे मिलूंगी। गिव एन अश्योरेंस, ये एक अश्योरेंस दे देता है उस ओल्ड लेडी को। चिल्ड्रन लास्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर तुम मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में। Age of poet's mother, poet की मम्मी की एज क्या थी, 65, 66, 67 या 68? I hope मेरी ये छोटी सी एक्सप्लेनेशन आपको बहुत अच्छी लगी होगी। मेरी मेहनत आपको अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।